तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं data saver mode के बारे में और अल्ट्रा डेटा सेव मोड के बारे में, Ultra Data Saver के मोड के बारे में। तो ये होता क्या है और इससे क्या फ़ायदा होता है? तो दोस्तों होता क्या है, जो data saver वाला ऑप्शन होता है ये हर एंड्रॉयड मोबाइल में होता है क्योंकि गूगल की तरफ से प्री इंस्टॉल दिया जाता है। इसमें होता क्या है, अगर इसको आप अगर इनेबल कर देते हैं और इसमें कोई ऐप को सिलेक्ट कर देते हैं, उस ऐप में क्या होगा, उस ऐप में बैकग्राउंड में कोई भी डेटा यूज़ नहीं होगा। अगर आप चाहते हैं कि बैकग्राउंड में कोई डेटा यूज़ ना हो जिसमें आपकी डेटा बच जाए तो उसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे आपको लगता है कोई ऐप डेट ज़्यादा डेटा खा रही है बैकग्राउंड में या कोई गेम ज़्यादा खा रहा है बैकग्राउंड में, तो आप उसको उसको डाल सकते हैं data saver के ऑप्शन में, जिससे आपका डेटा जब तक खाएगा नहीं, जब तक आप उसको ऑन नहीं करेंगे, जब तक वो ऐप वर्क नहीं करेगी, मतलब उसका इंटरनेट कनेक्टिविटी बिल्कुल ज़ीरो हो जाएगी। तो वो होता है data saver mode. और Ultra Data Saver Mode ये होता है कि बिल्कुल ही कनेक्टिविटी बंद हो जाएगी जब तक आप उसको ऑन नहीं करेंगे, अनलेस जब तक आप उसको ऑन नहीं करेंगे जब तक वर्क नहीं करता। तो ये सिर्फ सैमसंग मोबाइल में चलता है। जो data saver वाला ऑप्शन होता है ये हर मोबाइल में होता है। तो मैं आज आपको सैमसंग के मोबाइल में बताऊंगा, जिसमें दोनों ऑप्शन बताने वाला हूँ, data saver और Ultra Data Saver, उसके बारे में बताऊंगा, दोनों की ब्रीफिंग भी दूंगा। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा। चलते हैं आगे दोस्तों। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो ऑप्शन है वो आपको मिलेगा कहाँ पर, आपको data saver का ऑप्शन, उसके लिए आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद अगर आप कोई से भी मोबाइल में जाएंगे, सेटिंग में जाने के बाद अगर आपको नहीं मिलता है तो आप यहाँ पर डायरेक्ट सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सर्च करना है data saver, तो आप ये देख सकते हो दोस्तों ये ऑप्शन आपको मिल चुका है data saver ऑप्शन का। यहाँ पर आपको बता रहा है कनेक्शन के अंदर data saver, डेटा यूजर्स में आपको ये मिल जाएगा। तो आपको करना क्या है, यहाँ जाना है। यहाँ जाने के बाद आपको data saver का ऑप्शन ये मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको करना क्या है, इसको ऑन ऑन करेंगे तो आपको यहाँ पर लिखा हुआ data saver help to cut down your data uses by preventing app using data in background. तो करता क्या है, जो कि मैंने पहले ही बताया है, बैकग्राउंड में कोई भी डाटा यूज़ करता है जो भी ऐप्स, आप उसको यहाँ से ब्लॉक कर सकते हैं। तो उसके लिए करना क्या है, आपको यहाँ जाना है allow app by data user saver on. तो आपको वाली ऐप सेलेक्ट करना है जो बैकग्राउंड में डेटा यूज़ करती है। लाइक मैंने यहाँ व्हाट्सअप को चूज़ कर रखा है, यूट्यूब को कर रखा है, एंड then आप जो भी चाहते हैं आप उस पर क्लिक कर दीजिए तो वो बैकग्राउंड में डेटा खाएगी नहीं। तो मैं उसके लिए बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर आपको दो ऐप मिल जाएगी, तो आप उसको हिडन नहीं करिएगा। उसके लिए आपको देखने के लिए यहाँ देखिए शो अलाउडेड ऐप फर्स्ट, तो उस पर क्लिक कर दीजिए। उस पर क्लिक करने के आप देखेंगे गूगल की और सैमसंग की बाय डिफ़ॉल्ट क्लिक रहती है, तो आप इसको बंद मत करिएगा, तो कोई सर्विस इशू ना हो जाए, तो उसके आप ऑन कर सकते हैं। इसके करने के बाद आपको करना क्या है, जो ऐप्स को आपको लगता है या कोई भी गेम जिसको लगता है कि बैकग्राउंड डेटा खाते हैं, तो आप उसको यहाँ से ऑन कर दीजिए सिंपली, और वो वर्क करना चालू हो जाएगा। आपको यहाँ से बैक कर देना है बंद। जैसे मैंने व्हाट्सअप सेलेक्ट करके रखा है, तो अब यह यूट्यूब सेलेक्ट कर रखा है, तो जिनकी जो भी नोटिफिकेशन आएगी, कोई भी नोटिफिकेशन आएगी तो मेरे पास अभी नहीं आएगी, क्योंकि मैंने इस data saver को ऑन करके रखा है।
तो एक तो हो गया data saver, और जो सैमसंग के मोबाइल के लिए है, दूसरे मैंने बताया ultra data saver के लिए, उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ जाना है डिवाइस केयर के ऑप्शन में। डिवाइस केयर में ऑप्शन के जाने के बाद आपको सबसे नीचे मिलेगा ultra data saving ऑप्शन। तो इसको अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़ करेंगे तो आपको क्लिक करने के बाद ये डाउनलोडिंग के लिए बोलेगा, तो आपको कर लेना है इसको डाउनलोड। सीधा आपको गैलेक्सी स्टोर पर ले जाएगा, वहाँ से आपको उसको कर लेना है डाउनलोड। डाउनलोड करने के बाद आपको करना है यहाँ से अलाउ। आप जैसे ही यहाँ पर अलाउ करेंगे तो आपसे यहाँ परमिशन मांगेगा। Background data will be automatically blocked for all apps by default, but you can allow specific app to use it. Compress data using Samsung. ये आपको यहाँ पर दिखा है, आपको कर लेना इनेबल। इससे फ़ायदा क्या होगा, इसमें अगर आप इसको ऑन करके रखेंगे तो अगर आप कोई फ़ोटो डाउनलोड करते हैं व्हाट्सअप से या कहीं से भी, या वीडियोस डाउनलोड करते हैं, तो ये उसको कंप्रेस करके भी डाउनलोड करेगी, जिससे आपका डेटा वहाँ पर भी सेव होने वाला है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, डेटा कंप्रेशन का ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये आपसे एक ऐप डाउनलोड करवाएगा सैमसंग मैक्स से, जो कि आपको गैलेक्सी स्टोर से ही मिलेगी, तो आपको उसको भी डाउनलोड कर लेना है एंड then इसको करना है ना ऑन। ऑन करते ही ये आपसे वीपीएन का ऑप्शन पूछेगा, आप ये वीपीएन इज एक्टिवेट करके ऑप्शन देगा, आप इसको कर लीजिएगा अलाउ। आप यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ लिखा हुआ है save mobile data by using Samsung Max to compress receive data and by compressing before you upload them. आप इसका मतलब ये कहने का है कि अगर आप कोई फ़ोटो या वीडियो अगर रिसीव करते हैं तो उसको कंप्रेस करके डाउनलोड करेगा, और अगर आप अपलोड करते हैं तो वो उसको कंप्रेस करके अपलोड करेगा। इससे आपका डेटा का सेव होगा, डेटा का आपको फ़ायदा होगा। आप यहाँ नीचे देख रहे होंगे इमेज की सेविंग का ऑप्शन, तो अगर लिखा हुआ अगर हाई क्वालिटी की इमेज अगर आप इमेज आ रही होगी तो ये मीडियम में आपको अपलोड कंप्रेस करेगा, आप चाहे तो उसको लो भी कर सकते हैं, ठीक है। ये नीचे वीडियो की क्वालिटी अगर हाई होगी तो ये मीडियम में उसको करेगा कंप्रेस, और आडियो हाई पे तो हाई करेगा। तो ये सैमसंग मैक्स काम करता है। तो इसको छोड़ देते हैं, नीचे आइए लिमिटेड बैकग्राउंड डाटा। आप यहाँ पर उस ऐप को सिलेक्ट करिए जो कि डेटा ज़्यादा खाता है, जिसको आपको बैकग्राउंड से लॉक करना है, जो कि अल्ट्रा डेटा सेव करेगी। लाइक ये मेरा इंस्टाग्राम 4.5 जी बी खाता है, तो मैं चाहूँ तो उसको यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ कि बैकग्राउंड में कोई भी नोटिफिकेशन ना आए और बैकग्राउंड में मेरा ये डेटा नहीं खाए। आप यहाँ पर छः सात ऐप सेलेक्ट कर सकते हैं वन टाइम के लिए। तो इस ऐप में अगर जो सिलेक्ट करेंगे तो बैकग्राउंड में एक भी डेटा नहीं खाएगी। लाइक मैंने गूगल क्रोम भी कर दिया, तो आपको कर लेना है यहाँ से ऑन, एक एक करके आपको ऐप को डाल देना है एंड then allow कर देना है। यहाँ आप सेटिंग भी देखेंगे तो आप चाहते हो तो यहाँ पर आप लिमिट भी डाल सकते हैं, जो कि यहाँ डाल, जो data saver में ही डाल सकते थे। तो ये आपका ये वर्क करता है। यहाँ डिटेल में जाएंगे तो आपको एक एक चीज़ डिटेल मिल जाएगी, आपने कैसा क्या करा। लाइक क्लोज कर दो, अभी ये बता रहा है मेरी डेटा सेविंग मैंने अभी जस्ट आज ही ऑन करा था, तो मेरी गूगल प्ले पे इतनी डेटा सेविंग ऑन करी है।
यहाँ पर बताता रहेगा दिस मंथ। तो ये ऐसी चीज़ काम करती है, जो कि मुझे लगा थोड़ा अच्छा फीचर है, इसलिए मैंने आपको बताया। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो please like share and comment ज़रूर करें। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों तो please like share and comment ज़रूर करें। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया, Subscribe करना ना भूलें। और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।